आपने मुझे बुलाया पिताजी मुझे लग रहा है कि अब मेरे पार जाड़ा दिन नहीं है राम इसलिए मरने से पहले तुम्हें एक जिम्मेदारी दे कर जाना चाहता हूँ कैसी जिम्मेदारी लेकिन ध्यान रखना बेटा जब कोई रास्ता ना बचे तब ही मेरे इस ब्रम्हास्त्र का उप्योग करना ठीक है मरने से पहले मैंने सोचा था कि अपने छोटे बेटे को करमठ बना दूंगा लेकिन नहीं ऐसा हो ही नहीं पाया पिता जी तो मरने से पहले भी मुझे ताना देना में चोड़ रहे हैं सुनो सुनो बच्चे जब तुम छोटे थे तब मैंने तुम दोनों की कुंडली बनवाई थी जिसमें लिखा हुआ था कि भाविश में तुम दोनों में से किसी एक को गुप्त धन मिलेगा और उसके बाद मामा वो गुप्त धन अगर एक बार पर हाथ लग जाए तो फिर तो मजाई आ जाएगा क्या ची आपका काम पर जाने का समय नहीं हुआ क्या अरे बाग्यवान मुझा परिशान मत करो मुझे सोने दो क्या कर रही हो श्याम, तुम सिर्फ खाते हो, पीते हो और सोते हो, काम ददा कप करोगे, इतना अलस क्यों है क्या बहिया, सुपह सुपह आप भी शुरू हो गया तुम बस सोते ही रहो यह तो बेवकूफ लोग किया गरते हैं जो दिशी ने पिताज इसे क्या काता भूल गई क्या मेरे भाग्ये में गुपत दन मिलने का योग है अब इसी उमीद में रहे इधर घर में दाल चावल सब कुछ खातम हो रहा है तुम एक काम करो ना भाग्यवान तुम भावी के पा मैं पूछती हूँ आखिर श्याम कब काम करके घर में पैसे लाएगा है अभी तो ये पैसे ले लो लेकिन दुबारा फिर से मांगने मता जाना बता रही हूँ वाओ वाओ पिक्ने सारे सोने के सिक हैं मिल गया मिल गया गुपत दन मिल गया क्या ये क्या है मैंने सुना है मैंने सुना है कि सुबह का सपना सच होता है भाग्यवान भाग्यवान उठो उठो अरे उठो भाग्यवान क्या हुआ मुझे मुझे बहुत सारे सिक्कों से बरा हुआ मटका मिला है बहुत सारे बहुत सारे सिक्के थे हाँ कुछ भी बोल रहे हो धत्रिकी उसके बार श्याम गुप्त धन के सपने देखते हुए ही दिन गुजारने लगा और दूसरी तरफ राम महनत करके अच्छा रोज़कार करने लगा राम की पत्नी कई तरह के स्वादश्ट पकवान बनाती थी और उसकी खुश्बू से हम लोग भी तो भाईया की पास जाकर खाना खाया सकते ना आप काम करके पैसे खमाने की कोशिश नहीं करेंगे यही ना ठीक है फिर मैं आज अपने पिताजी के घर चली जाऊंगी पर तब आपक्त तब दीगे आपकल काम पर जाता हूं अरे तुम तो रतन चाचा के बेटे हो ना जी हाँ हाँ भाया मैं क्या कह रहा था कि कोई काम है क्या आपके पास तुम तुम काम करोगे भूत के मूल से राम नाम ठीक है फिर काम पर लग जाओ देखता हूँ कैसे काम करते हो तत तेरी ये शाम, काम करने के बजाए सो रहे हो, काम से निकाल दूँगा नो समाल कर बात करो, आखिर काम करना ही को चाता है वो तो मेरी पत्नी ने कहा था, इसलिए मैं आ गया भाईया, मैं अब आपकी भाई को सुधार नहीं पा रही, एक काम भी मिला था, वो भी उन्होंने छोड़ दिया नहीं, ये भाई तो सुधारने वाला बिल्कुल नहीं है, अब लगता है मुझे पिता जी के प्रम्हास्त्र का उप्योग करने का समय आ गया तुम चिंता मत करो, बस चाकर भाई को ये बात कह दो की, बोलो, ये बात तुम उसे जाके कह दोगी न, बिल्कुल बता दूँगी भाईया, ये काम तो मुझे करना ही पड़ेगा इजी, इजी सुन रहे हो अब सोने भी नहीं दोगी क्या, मुझे क्या रात में भी काम पर जाना पड़ेगा अरे बाबा, गुप्तधन जी, गुप्तधन आपके भाईया को गुप्तधन का पता चल गया है ये बात पता है आपको, आप बस यहां बैठे-बैठे हाथ मलते रहे क्या, ये नहीं हो सकता, कहा है, कहा है वो गुप्तधन वही उस खेल के मैदान में, मैंने सुना है कि गुप्तधन वही पर दबा हुआ है अच्छा, तब तो आज रात में मुझे वहाँ जाना होगा, वो भी भाईया के पहुचने से पहले, आहां, माची जाओंगा ये तो किसी सक्त चीज से कुदाल टकरा ही है, अरो वाहो, तिये रा, तिये रा ये तो बहुत भारी है, जरूर जरूर निसमा से कही होंगे, अरे, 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 ये, ये क्या है मागेवान, मागेवान ये देखो, मुझे ये गुप्तधन मिल गया है, मुझे मिल गया है ये गुप्तधन, ये कि नहीं होता कि ये गुप्तधन मुझे मिल गया लेकिन इसी 7 गोट कों से सब्सक्राइब दवी ख़ोड़ के आप दिनराथ घर में बैठि हो बताई है जड़ा अभी भी काम अरे भागेवान, मैं तो इंतिजार कर रहा हूँ, इंतिजार एक मटका सिक्के से बरा हुआ, क्या कम होता है, उससे मैं क्या-क्या खरीद लूँगा उससे क्या-क्या खरीद लूँगा, उसकी एक सूची बनानी होगी हाँ, हाँ, और सबसे पहले एक बड़ा सा गर बनाऊंगा, वहाँ पर दो नोक कर रहा हूँगा तो अज़ा तो अज़ा मशली है, क्या बोला? बड़ी दू या छोटी? इसमें कौन सी बड़ी बात है? दोनों ये दे दो पैसो की चिंता मत करो, तुमने सुना नहीं है क्या? मुझे सिक्के का मटका मिला है, सारे पैसे सूच समेश चुका दूगा आज़ो, आज़ो, सुभी, आज़ो, आज़ी तो, इस मटके को खोलने का दिन है अरे बाइया, मैं मटका खोलने वाला हूँ, ये बाद सुनकर आप तो बिल्कुल सही समय पर आगे आप मेरे पैसे चुका दीजिये मालिक, बहुत दिनों से आप उधार में मुझसे मचलिया लेकर आते रहे हैं अरे बाबा, सब मिल जाएगा, पहला इसे खोलने तो दो श्याम के मटके से रखकन हटाते ही, उसमें से एक मेड़ा कुछंके बाहर आजाता है और मटके में सिक्के का तो कोई नाम और निशान तक नहीं था, बलकि उसमें कंकर पत्थर भरे हुए है बहुत बड़ी-बड़ी बाते करके हम लोगो को यहाँ बुलाया था, कहा गया हो सब मैं कुछ भी नहीं सुनूगा मालिक, मुझे मेरे पैसे चाहिए बस, पैसे ना देने पर कौन आपको बचाता है, आज मैं भी देखता हो मालिक मेरे भाई को छोड़ दो, छोड़ दो, मैं इसके बदले सभी के पैसे चुका दूँगा, आप सभी जाओ, ठीक है, जाओ, जाओ, जाओ भाईया आज तो आपने मुझे बचाई लिया, औरना आज बतानी मेरा क्या होता मैंने कुछ नहीं किया भाई, मुझे ये उपाई पिता जी ने बढ़ने से पहले बताया था, उन्होंने मुझे एक दिन शाम को ये उपाई बताया था मैं, मैं तुम लगों के सामने गुप्त धन के बारे में कुछ बताऊंगा, गुप्त धन की लालच में शाम बिल्कुल भी जुब चाप नहीं बैठेगा खोजबिन करने के बाद भी जब उसे कुछ भी नहीं मिलेगा, तो फिर ठीक उसका काम करने में मन लग जाएगा, समझे आखिरकार मुझे मजबूर होकर तुम्हारी पतनी को ये सब बताना पड़ा, और वो मटका खेल के मैदान में मैंने ही दबाया था वो तो सब में समझ क्या भाईया, लेकिन ये साथ दिन का समय क्यों? मैं बस देख रहा था कि तुम्हारी लालच आखिर कितनी बढ़ सकती है मुझे माफ कर दिजए भाईया, मुझे समझ में आ गया है कि मेहनत करके हमें पैसे कमाने पड़ते हैं इना मेहनत के कोई भी गुप्त धन नहीं मिलता है, कोई गुप्त धन नहीं मिलता है और इसके बाद से श्याम बहुत ही मन लगा के काम करने लगा और आलस भरी जिंदिगी छोड़कर वो काम के प्रते जिम्मेदार हो गया प्रते जिम्मेदार हो गया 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 हो गया